दोस्तों, सफलता और असफलता का सारा खेल डिपेंड करता है आपके समय और आपकी ऊर्जा पर। अगर आपका समय और आपकी ऊर्जा व्यर्थ हो रही है या गलत दिशा में जा रही है या ऐसी जगह पर आप लगा रहे हैं जहाँ से सफलता से उसका कोई मतलब ही नहीं है, तो आप सफल नहीं होंगे। आप कितने भी मेधावी हों, कितने भी टैलेंटेड हों, आप में कितनी भी प्रतिभा क्यों ना हो, आप सफल नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि आप वो नहीं कर रहे हैं जिसको करने से सफलता आपको मिलेगी। मैं फॉर एग्जांपल आपको बताता हूं कि एग्ज़ाम में अगर जो प्रश्न आए हैं, अगर उनके उत्तर आपको नहीं पता है और कितना भी वाजिब कारण क्यों ना आप लिख दें कि आपको उनके उत्तर क्यों पता नहीं है। आप बहुत टैलेंटेड हैं, आपको पता ही है कि परीक्षाओं में चीज़ें कंसेप्चुअल होती हैं। अगर आप उन्हें नहीं पढ़ेंगे तो आपको सेल्फ अपने अंदर से वो जवाब नहीं मिलेगा। यानी कि जितना समय आप लगाएंगे चीज़ों को पढ़ने में, रिकॉल करने में, वही चीज़ें एग्ज़ाम में आपके काम आने वाली हैं। तो यहाँ पर आपको अपना समय और आपकी जो ऊर्जा है उसको बचा के रखना है उस काम के लिए जहाँ पर लगाने से आपको सफलता मिलने वाली है। दोस्तों, एक कहानी है। सबसे पहले तो मैं यहीं से शुरुआत करना चाहूँगा कि एक हाथी है, सुबह सुबह एक पौंड, एक तालाब में, अच्छा सा तालाब है, वहाँ पर नहा कर निकलता है और नहा कर निकलते समय जब वो अपने घर की ओर बढ़ रहा है तो रास्ते में एक पुल आता है। पुल के पास में ही एक बहुत ही गंदा सा कीचड़ का बना हुआ है, छोटा सा बहुत ही गंदा कीचड़ है वहाँ पर, और उसमें एक सुअर जो है वो लेट रहा है, लोट रहा है। खूब लोटने के बाद उसने जैसे ही हाथी को देखा कि हाथी आ रहा है तो वो उस कीचड़ से बाहर निकला और पुल पर हाथी की तरफ झूमता हुआ चला। हाथी ने देखा कि सुअर बहुत ही गंदा है, उसके शरीर से बास आ रही है, वह गंदगी से सना हुआ है, तो हाथी एक तरफ हो गया और सुअर को उसने पहले जाने दिया। और इस तरीके से सुअर खूब मस्ती में ऐंठता हुआ उस पुल से निकल गया। उसके बाद हाथी ने अपना रास्ता तय किया। थोड़ी देर के बाद जब सुअर के दोस्त उससे मिलते हैं तो वो सुअर से बोलते हैं कि अरे वाह, तुम्हारी अकड़ देख के तो मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ, एक इतना बड़ा जो हाथी है वो भी तुमसे डरता है। तो सुअर ने कहा कि अभी तुमको पता नहीं है मेरी पावर, वो डरता ही नहीं है, मुझे देखकर झुक भी गया था और एक साइड भी हो गया था, और अगर वो ऐसा नहीं करता ना तो मैं उसकी वो गत बना देता कि वो भी क्या याद करता। थोड़ी देर के बाद हाथी से भी उसके दोस्तों ने यही सवाल किया कि एक पिद्दी सा सुअर जब तुम्हारी तरफ आ रहा था तो तुमने उसको इतना सम्मान क्यों दे दिया? सुअर इतना खतरनाक तो नहीं होता कि तुमको वो हरा देता या तुम्हारा कुछ बिगाड़ लेता। हाथी ने हंसते हुए जवाब दिया कि दोस्तों, बात वो नहीं थी, बात यहाँ पर इम्प्योरिटीज को, अशुद्धता को खुद से दूर रखने की थी। मुझे पता है कि सुअर की कोई भी औकात नहीं है और मैं बस उसको अगर एक बार अपने पैर से छू भी देता तो उसका कचूमर निकल जाता, लेकिन अगर मैं उसका कचूमर निकाल भी देता फिर भी मैं गंदा हो जाता, मेरा दिन खराब हो जाता। मेरे मन में यही आता कि सुबह सुबह एक सुअर से मैं टकरा गया और उसकी वजह से मैं अशुद्ध हो गया हूँ, तो मुझे अशुद्धता का भान होता। उसी अशुद्धता के भान को दूर करने के लिए मैंने उसे पहले जाने दिया। और वैसे भी एक बात तो बिल्कुल तय है कि अगर कोई बहुत ही गंदी ड्राइविंग कर रहा है दोस्तों सड़क पर, तो आप उससे बच जाइए। अगर उसकी ड्राइविंग अच्छी नहीं है तो वो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं और किसी न किसी और से जाके टकराएगा और उसकी जीवन लीला तो समाप्त होनी ही है। तो बेहतर बस ये है कि आप अपने आप को बचा लें, तभी आप एक कुशल ड्राइवर, एक कुशल यात्री माने जाएंगे। तो दोस्तों प्रायः ऐसा देखा गया है कि जीवन में आपको भी कुछ ऐसे लोग मिल जाते हैं जो आपको अनावश्यक तरीके से ट्रोल करते हैं, आपको तंज कसते हैं, आपको ताने देते हैं और आपको जो है मतलब स्थिति ये बनती है कि आपको क्रोध आ ही जाता है, आपका मन करता है कि इस व्यक्ति को सबक सिखा ही दिया जाए। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मामला बस वही सुअर और हाथी वाला हो जाता है। होता यह है कि जैसे ही आप उस व्यक्ति के लेवल पर पहुँचते हैं, यानी कि जैसे ही आप सोचेंगे कि चलिए मैं अपना लेवल नीचे गिराकर उस व्यक्ति से अब निपट ही लेता हूँ, वह व्यक्ति एक लेवल और नीचे चला जाता है। फिर थोड़ी देर के बाद जब आप उस लेवल पर पहुंचेंगे तो वह व्यक्ति एक लेवल और नीचे चला जाएगा और वो इतनी नीचता की गहराई में जाके घुस जाएगा कि आपको वहाँ से हटना ही पड़ेगा। यानी कि आपका समय भी जाया हुआ, आप उसको परास्त भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर मामला संस्कारों का है, उच्च कोटि और निम्न कोटि के संस्कारों का है। आपके संस्कार आपको बहुत नीचा गिरने से रोकेंगे और उस व्यक्ति के संस्कार कहेंगे कि गिर, इतना नीचे गिर कि ये व्यक्ति यहाँ तक पहुँच ही ना पाए। तो निश्चित रूप से एक हाथी स्वच्छ जल में ही नहाएगा और एक सुअर वो कीचड़ में ही लौटेगा। ये आप पर डिपेंड करता है कि अब आप क्या करने वाले हैं। अगर आप हाथी हैं तो बस वही बात, हाथी चले अपनी राह, कुत्ते भौंके हजार। दोस्तों कहा गया है ना कि अगर आप हर कुत्ते को पत्थर मारते हुए आगे बढ़ना चाहते हैं जो आप पर भौंक रहा है, तो आप अपनी मंजिल तक कभी भी पहुंच नहीं सकते हैं। प्राय दोस्तों ये भी देखा जाता है कि कुछ लोग जीवन में ऐसे भी मिल जाते हैं, आपके घर में, आपके पड़ोस में, आपके दोस्तों में, जिनको दूसरों का जो मनोबल है उसको तोड़ने में बड़ा मज़ा आता है। वो जब तक सामने वाले को जब तक इस लेवल पर ना पहुंचा दें कि वो बिल्कुल हताश, परेशान और रोने ना लग जाए, तब तक उनको चैन नहीं पड़ता है। उनके जीवन का ध्येय यही है कि सुबह से लेकर शाम तक बस लोगों को टारगेट करो, उनको ताने दो, उनको ऐसी ऐसी बातें बोलो कि सामने वाला जो है वो बिल्कुल हतोत्साहित हो जाए, बिल्कुल धराशायी हो जाए, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। कई बार ऐसा होता भी है कि लोग दूसरों की बातों से सुनकर अपनी तुलना करने लगते हैं और बहुत बार मामले बहुत ही गंभीर भी हो जाते हैं। लोग अपनी जीवन लीला तक को समाप्त करने का प्रयास करने लगते हैं, जो कि बहुत ही गलत है। देखो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों से कई बार कह चुका हूँ, फिर कहना चाहूँगा कि आपका जीवन है, उसके मालिक आप हो। कल की डेट में अगर आप असफल होते हो तो इसके जिम्मेदार भी आप हो। कहते हैं कि असफलता के एक हज़ार कारण हो सकते हैं, लेकिन उसका कोई भी कारण सही नहीं हो सकता है। इसका कहने का मतलब ये है कि अगर आप असफल होते हो तो उसका दुख भी आप ही भोगोगे, और अगर आप सफल हो जाते हैं तो यही जो आपके ट्रोलर हैं, यही लोग जो आपको गालियां दे रहे हैं, यही लोग जो आपका मनोबल तोड़ रहे हैं, यही आपके नीचे आकर बैठेंगे। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। वैसे फ्रेंड्स, मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि एग्ज़ाम में इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि मैं आपको कहना चाहूँगा कि अगर मान लीजिए आपने ये डिसाइड किया कि आप आईएएस बनेंगे, ठीक है, और घर वाले, बाहर वाले सारे दोस्त अब आपके लिए तालियां बजा रहे हैं कि मेरा दोस्त आईएएस बनेगा, आईएएस बनेगा, आईएएस बनेगा, तो क्या आप आईएएस बनेंगे? जी नहीं, उनके कहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप एग्ज़ाम में क्या करके आते हैं इससे फ़र्क पड़ता है। इसी प्रकार से अगर कोई व्यक्ति ये कहता है कि आप आईएएस नहीं बन सकते, क्षमता नहीं है, कुव्वत नहीं है, तुम्हारे बस का नहीं है, कुछ भी आपसे कह लें, लेकिन अगर आप बेहतर करके आएंगे उन तीन घंटों में जब आप परीक्षा हॉल में होंगे तो आपको आईएएस बनने से कोई रोक नहीं सकता है। यानी कि सारी चीज़ें इस बात पर डिपेंड करती हैं कि लोग क्या कहते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप क्या करते हैं इससे फ़र्क पड़ता है। तो आप क्या कर रहे हैं ये आपको बेहतर पता है कि आप सही ट्रैक पर हैं या नहीं हैं। अगर आप सही ट्रैक पर हैं तो सफलता आपको मिलेगी, और अगर आप लोगों के कहे पर आकर अपना समय, अपनी ऊर्जा, अपने विचार, अपने दिमाग को बिल्कुल उलझा लिए हैं और आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, और तो उसके बाद तो वही होना है, क्योंकि वो यही तो चाहते हैं कि आप फंसे रहें। तो क्या आपकी ज़िंदगी आपके हाथ में है या उस व्यक्ति के हाथ में है जो आपको ट्रोल कर रहा है? इस पर एक बार विचार कीजिएगा और निश्चित रूप से प्रयास ये करिए कि आपकी ज़िंदगी, आपकी खुशी, सब कुछ आपके हाथों में रहे, यानी कि आपकी ज़िंदगी का कंट्रोल आपके हाथ में रहे। लोग कुछ भी कहते हैं, कहने दीजिए, चुप रहिए, अपनी ऊर्जा, अपना समय बचाइए और वहाँ पर लगाइए जहाँ से आपको इतनी ताकत मिलने वाली है कि आप सबका मुंह एक साथ बंद कर सकते हैं। दोस्तों, कहा गया है कि एक ही साधे सब सध है, सब साधे सब जाए। तो सबको साधने का प्रयास न करें, सिर्फ एक को साधें, और वो क्या है ये आपको बेहतर पता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मेरा एक मोटिवेशनल चैनल भी है जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।